जय जय सिया राम। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि जब मैं कोई धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मित्रों, रामनवमी के पावन दिन रामचरितमानस का पाठ करने से अनेक कामनाएं पूरी होने के साथ जन्म जन्मांतर के पाप से मुक्ति होती है। भय, रोग, शोक आदि सभी दूर हो जाते हैं। रामायण के पाठ से धन की कामना रखने वाले को धन की प्राप्ति होती है। रामनवमी के दिन अगर संभव हो तो रामचरितमानस का पाठ जरूर करें। अगर बहुत समय का अभाव हो तो सुंदरकांड का पाठ रामनवमी के दिन जरूर करना चाहिए। और यदि यही भी यह भी अगर संभव आपसे नहीं हो पा रहा है तो अपनी समस्याओं के निवारण के लिए केवल रामचरितमानस की इन दस चौपाइयों का पाठ करिए। इस दस चौपाई के पाठ करने से आपको संपूर्ण रामायण पढ़ने का फल प्राप्त होगा। रामचरितमानस में कुछ ऐसी चौपाइयां हैं जिनके पाठ से मनुष्य जीवन में आने वाली अनेक समस्याओं से मुक्ति पा सकता है। वैसे तो कहा जाता है कि रामनवमी के एक दिन पूर्व से ही रामनवमी पर्व की शुभ बेला तक संपूर्ण रामायण का पाठ करने से सभी तरह की मनोकामनाओं की पूर्ति होती है, लेकिन संभव न हो तो रामायण की केवल इन दस चौपाइयों के पाठ से संपूर्ण रामायण के पाठ का पुण्य फल आप प्राप्त कर सकते हैं। अगर कोई मनोकामना है और उसकी पूर्ति आप चाहते हैं, सर्व बाधा और मनोकामना पूर्ति निवारण हेतु कवन सो काज कठिन जग माही, अजो नहीं होई तात तुम पाही। भय और संशय को दूर करने के लिए राम कथा सुंदर करतारी, असंशय विहग उरावनिहारी। अगर अनजान जगह पर भय के लिए ये मंत्र पढ़कर रक, रक्षा रेखा खींचे, माम भिरक्षय रघुकुल नायक अधृत वर चाप रुचिर कर शायक। रामनवमी के दिन भगवान राम जन्म स्तुति पढ़ने से, इसके पाठ करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है।
भगवान राम की शरण प्राप्ति हेतु सुनी प्रभु बचन हर्ष हनुमाना, अशरणागत बच्छल भगवाना। विपत्ति नाश के लिए राजीव नयन धरे धनुषायक, अभगत विपत्ति भंजन सुखदायक। अगर रोग शोक उपद्रव की शांति के हेतु अगर आप करते हैं तो दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज नहीं काहू ही व्यापा। रामनवमी के दिन केवल तीन बार इस मंत्र का सिद्धि सिद्धि कर लें। अगर आजीविका नहीं मिलता है, आपको कोई रोजगार नहीं मिल रहा है, तो रोजगार के वृद्धि हेतु विश्व भरण पोषण कर जोई, अता कर नाम भरत अस होई। अगर विद्या प्राप्ति के लिए आप रामचरितमानस का पाठ करते हैं तो आपको विद्या मिलेगी। इसके लिए आपको पढ़ना है कि गुरु गुरु गृह गए पढ़न रघुराई, अल्पकाल विद्या सब आई। संपत्ति प्राप्त करने के लिए जी सकाम नर सुनहि जे गावही, सुख संपत्ति नाना विधि पावही। अगर शत्रुनाश के लिए आप इस चौपाई का पाठ करेंगे तो आपके शत्रुओं का नाश होगा। बैरु न कर काहुशन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।